कच्चे तेल के दामों में कमी आई है, जिसकी वजह से हवाई ईंधन के दामों में भी कटौती की गई है। इससे आम जनता को क्या लाभ होगा, इसके बारे में बताएँगे। यूएन की तरफ से एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें चीन की काली करतूतों का पर्दाफाश किया गया है। रिपोर्ट में क्या-क्या कहा गया है, आपको आगे बताएँगे। इसके अलावा राजनीति और फिल्म जगत से जुड़ी भी बहुत जरूरी खबरें हैं, इन पर भी डिटेल से बात करेंगे। बस बने रहिए बुलेटिन के अंत तक। नमस्कार, मैं मेघा, आप देख रहे हैं the leader Hindi. अब खबरें विस्तार से। गुलाम नबी आजाद के कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद से पार्टी में हलचल तेज हो गई है। पार्टी छोड़ने के बाद गुलाम नबी आजाद ने बयान देते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी से लेकर पार्टी के नेतृत्व पर सवाल उठाया था। वहीं अब उनके समर्थन में एनएसयूआई के 36 नेताओं ने सामूहिक इस्तीफा दे दिया है। राज्य के उपाध्यक्ष अनिरुद्ध रैना से लेकर प्रदेश महासचिव मनिक शर्मा ने इस्तीफा दे दिया है। बता दें, गुलाम नबी आजाद ने पार्टी के नेतृत्व पर कई गंभीर सवाल उठाए थे। उन्होंने ये भी कहा था कि पार्टी में वरिष्ठ नेताओं का अपमान किया जा रहा है, साथ ही पार्टी पूरी तरह से एक कठपुतली मॉडल पर काम कर रही है। गुलाम नबी आजाद ने अपने बयान में इस बात का भी जिक्र किया था कि वो जल्द ही प्रदेश में एक नई पार्टी की स्थापना करेंगे। उन्होंने बताया कि राज्य में आगामी चुनावों को लेकर नई पार्टी बनाने का फैसला लिया गया है। हालाँकि इससे ज्यादा उन्होंने इस बारे में जानकारी देने से मना कर दिया था। कच्चे तेल के दामों में कमी के चलते हवाई ईंधन के दामों में कमी आ गई है। एविएशन टर्बाइन फ्यूल के दाम में भी 0.7% की कटौती की गई है। सरकारी तेल कंपनियों ने हवाई ईंधन के दामों में कटौती की जानकारी दी है। माना जा रहा है कि एटीएफ के दामों में कटौती का फायदा एयरलाइंस को होगा, जिसका असर हवाई किराए पर पड़ सकता है। इस वर्ष एटीएफ की कीमतों में चौथी बार कटौती की गई है। एटीएफ के दाम घटने से एयरलाइन कंपनियों की परिचालन लागत में कमी आएगी। आज से घरेलू रूट्स के लिए हवाई किराए तय करने का अधिकार एयरलाइंस को मिल गया है। अब तक घरेलू हवाई यात्रा के किराए का लोअर और अपर सीमा सरकार तय कर रही थी। माना जा रहा है इस कटौती का फायदा यात्रियों को एयरलाइंस सस्ते हवाई सफर के तौर पर दे सकती है। बता दें कि एयरलाइंस विमान कंपनी की ऑपरेशन कॉस्ट में 60% हिस्सा एटीएफ का होता है। 200 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग केस की चार्जशीट में ईडी ने बड़े खुलासे किए हैं। मुख्य आरोपी सुकेश चंद्रशेखर ने एक्ट्रेस जैकलीन फर्नांडीज को न सिर्फ घोड़ा, बिल्ली और ज्वेलरी ही गिफ्ट की थी, बल्कि एक्ट्रेस के लिए श्रीलंका में एक घर भी खरीदा था। बहरीन और मुंबई में भी एक एक घर लेने के लिए एडवांस दिए जा चुके थे। बता दें, बहरीन में जैकलीन के पेरेंट्स रहते हैं। ईडी ने अपनी चार्जशीट में यह भी दावा किया है कि जैकलीन पहले से ही जानती थी कि सुकेश एक ठग है, उसके खिलाफ केस चल रहा है। जैकलीन ने यह कबूल किया है कि सुकेश ने उसे श्रीलंका में घर खरीदने के बारे में बताया था, हालाँकि वो कभी उस घर में गई नहीं। ये प्रॉपर्टी श्रीलंका के वेलीगामा में बताई जा रही है, जो कि श्रीलंका की मशहूर टूरिस्ट डेस्टिनेशन है।
स्पाइस जेट की फ्लाइट्स में तकनीकी खामियाँ लगातार सामने आ रही हैं। एक बार फिर से एक बड़ा हादसा होने से टल गया है। दरअसल नई दिल्ली से नासिक जाने वाली स्पाइस जेट की फ्लाइट्स को ऑटो पायलट में गड़बड़ी होने के कारण बीच में ही दिल्ली लौटना पड़ा। Spice jet V seven three seven Delhi से नासिक के लिए सुबह छह बज के चौवन मिनट पर उड़ान भर रही थी। स्पाइस जेट पहले भी कई ऐसी घटनाओं में शामिल रहा है, जिसके बाद डीजीसीए ने एयरलाइंस को नोटिस जारी करते हुए कारण पूछा था। बीच हवा में ऑटो पायलट सिस्टम के खराब होने से बड़ा हादसा हो सकता था। वहीं डीजीसीए के एक अधिकारी ने बताया कि spice jet V seven three seven में ऑटो पायलट गड़बड़ी देखी गई, जिसके बाद फ्लाइट की दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। उन्होंने कहा कि बोइंग 737 विमान सुरक्षित उतार लिया गया है। बिहार में नीतीश कैबिनेट में मंत्रियों को लेकर हलचल बनी हुई है। इसी बीच कैबिनेट में मंत्री कार्तिकेय सिंह के पोर्टफोलियो में बदलाव किया गया था। उन्हें कानून मंत्री से गन्ना उद्योग मंत्री बनाया गया था, जिस पर प्रतिक्रिया देते हुए कुछ घंटों बाद ही कार्तिकेय सिंह ने रिजाइन दे दिया। सीएम नीतीश कुमार ने उनका रेजिग्नेशन स्वीकार कर लिया है और उसे गवर्नर फागू चौहान को सौंप दिया है। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के खिलाफ भारत में कार्रवाई तेज हो गई है। खबर है कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने इब्राहिम पर 25 लाख रुपए का ऐलान किया है। इसके अलावा अंडरवर्ल्ड डॉन के सहयोगियों पर भी इनाम की घोषणा की गई है। एनआईए ने डी कंपनी से जुड़ी जाँच में ये कार्रवाई की है। खास बात है कि भारत में कई आतंकवादी गतिविधियों के लिए वांछित दाऊद पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की तरफ से भी 25 मिलियन डॉलर का इनाम घोषित किया जा चुका है। नाम नहीं छापने की शर्त पर एक अधिकारी ने बताया कि एजेंसी ने दाऊद के भाई अनीस इब्राहिम उर्फ हाजी अनीस, करीबियों में जावेद पटेल उर्फ जावेद चिकना, शकील शेख उर्फ छोटा शकील और इब्राहिम मुश्ताक अब्दुल रज्जाक मेनन उर्फ टाइगर मेमन पर इनाम का ऐलान किया है। अधिकारी ने जानकारी दी कि दाऊद पर 25 लाख रुपए, छोटा शकील पर 20 लाख रुपए, अनीस चिकना और मेमन पर 15 लाख रुपए की घोषणा की है। सितंबर में पूरे भारत में सियासी हलचल तेज रहने के आसार हैं। एक ओर जहाँ कांग्रेस 7 सितंबर से भारत छोड़ो यात्रा शुरू करने की तैयारी कर रही है, वहीं आम आदमी पार्टी ने भी 7 सितंबर से ही मेक इंडिया नंबर वन अभियान की शुरुआत करने का फैसला लिया है। कहा जा रहा है कि आप राष्ट्रीय राजनीति में कांग्रेस की जगह लेने की तैयारी में है। वहीं गुजरात और हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच यात्रा अहम साबित हो सकती है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हरियाणा से 7 सितंबर से अखिल भारतीय अभियान की शुरुआत करने जा रहे हैं। इसके जरिए आप पार्टी संगठन विस्तार और 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रही है। खास बात यह है कि आम आदमी पार्टी चुनाव से पहले देश के सात अहम राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होने हैं। Kejriwal making India number one के जरिए राज्यों में रैलियां, युवाओं के साथ बैठकें और तिरंगा यात्रा निकालेंगे। इसकी शुरुआत हरियाणा में 7 से 8 अक्टूबर को होने वाले दो दिवसीय कार्यक्रम से होगी।
उत्तर प्रदेश में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल हुआ है। अपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी के रिटायरमेंट के 24 घंटे के अंदर योगी सरकार ने 16 सीनियर आईएएस अफसरों का तबादला कर दिया। चार साल से स्वास्थ्य विभाग की ज़िम्मेदारी संभाल रहे अमित मोहन प्रसाद से महकमा छीन लिया गया। हालाँकि उन्हें अपर मुख्य सचिव हथकरघा एवं वस्त्र उद्योग और खादी एवं ग्रामोद्योग विभाग की ज़िम्मेदारी दी गई है। अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य की ज़िम्मेदारी पार्थ सारथी सेन शर्मा को सौंपी गई है। वहीं नवनीत सहगल का भी विभाग छिन गया है। अब नवनीत को खेलकूद विभाग की ज़िम्मेदारी दी गई है। आराधना शुक्ला को माध्यमिक शिक्षा विभाग से आयुष विभाग भेजा गया। आमिर खान की film Laal Singh Chaddha box office पर पस्त हो चुकी है और 180 करोड़ रुपए की फ़िल्म को लेकर निर्माताओं को ज़बरदस्त नुकसान हुआ है। फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर अभी तक लगभग 60 करोड़ रुपए ही कमा सकी है। लेकिन इस बीच फ़िल्म के राइटर अतुल कुलकर्णी का एक ट्वीट खूब पढ़ा जा रहा है। इस ट्वीट में एक्टर राइटर अतुल कुलकर्णी ने मौजूदा माहौल को लेकर अपना पक्ष लिखा है। वहीं कुछ लोग इसे लाल सिंह चड्ढा के बॉयकॉट से जोड़कर भी देख रहे हैं। आमिर खान की फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा के राइटर अतुल कुलकर्णी ने ट्वीट किया, जब विनाश का जश्न इस तरह मनाया जाए जैसे ये कोई भव्य तमाशा हो तो कड़वे सच बेमायने हो जाते हैं। हालाँकि इस ट्वीट पर रिप्लाई का ऑप्शन नहीं है। हालाँकि इस ट्वीट को ट्विटर पर लोग रिएक्शन दे रहे हैं। बता दें, आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज़ हुई थी, लेकिन फ़िल्म को दर्शकों ने सिरे से निकाल दिया था। फ़िल्म में आमिर के साथ करीना कपूर, नागा चैतन्य और मोना सिंह भी थे। फ़िल्म हॉलीवुड की सुपरहिट फ़िल्म फॉरेस्ट गंप का ऑफिशियल रीमेक थी। भारतीय दर्शक फ़िल्म को खुद से कनेक्ट नहीं कर सके। फिर फ़िल्म को लेकर सोशल मीडिया पर बॉयकॉट का ट्रेंड भी काफ़ी हावी रहा था। फ़िलहाल आमिर खान फैमिली के साथ अमेरिका ब्रेक पर गए हुए हैं। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए the leader Hindi के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे ऐप the leader Hindi को भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं।